दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ पांच ऐसी फिल्म्स का रिकमेंडेशन जो सिनेमा वर्ल्ड में एब्सोल्यूट मास्टरपीस कहलाती हैं। ऐसी फिल्म्स जिनका डायरेक्शन, उनकी स्टोरी और एक्टर्स की ज़बरदस्त एक्टिंग ने इन फिल्म्स का व्यूअर्स में इस तरह से क्रेज़ बनाया कि ये फिल्म्स व्यूअर्स की ऑल टाइम फेवरेट बन गई। हो सकता है आपने इन फिल्म्स को देखा हो, बट अगर नहीं देखा तो डेफिनेटली ये फिल्म्स आपको एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस देने वाली हैं। तो टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और डायरेक्टली लिस्ट की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले है गॉडफादर सीरीज़। मारियो पूजो के नॉवल पर बेस्ड ये मॉब ड्रामा मूवी फोकस करती है डॉन वीटो कॉर्लियोन की अमेरिकन इटालियन क्राइम फैमिली के ऊपर, जहां मूवी में दिखाया गया है कि जब डॉन वीटो अपने एम्पायर को अपने सबसे छोटे बेटे माइकल को हैंड ओवर करता है तो ऐसे सीरीज ऑफ इवेंट्स क्रिएट होते हैं जहां उसकी फैमिली डेंजर में आ जाती है और सिचुएशन इंटेंस होती ही जाती है, चाहे वो अपनी फैमिली और लव्ड वंस के साथ कितना भी नॉर्मल रहने की कोशिश करता रहे। ये फिल्म एक कल्ट क्लासिक सिनेमा है, अल्टीमेट फिल्म है जो आपको वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर सेट मिलेगी। फिल्म में आपको लॉयल्टी, रिवेंज और मैस्कुलिनिटी के बारे में काफ़ी सारे लेसन सीखने को मिल सकते हैं। नंबर टू पर है Inception. इमेजिनेटिव, कोहरेंट और एंटरटेनिंग मूवी जो आपको पहले कभी एक्सपीरियंस करने को नहीं मिली होगी, जहां मूवी का कॉन्सेप्ट कॉम्प्लिकेटेड नहीं बल्कि यूनिक है, जहां आपको देखने को मिलेगा एक हाइस्ट क्रू जो सपनों में लोगों के माइंड में जाकर आइडियाज़ को प्लांट करते हैं और उनके आइडियाज़ को चोरी करते हैं। ऐसा सिनेमैटिक एक्सपीरियंस जो आपने पहले कभी नहीं देखा, जहां ह्यूमन माइंड के अंदर के लेयर्स को उनके ड्रीम्स में जाकर एक्सप्लोर करके दिखाया गया है। नंबर थ्री पर है eternal sunshine of spotless mind. ये मूवी एक जर्नी है लव, लॉस और रीडिस्कवरी की। एक ऐसी फिल्म जिसमें हर वो चीज़ है जो फिल्म मेकिंग के आइडिया को अप्रिशिएट करती है और भी ज़्यादा जितनी बार आप देखोगे इसको। स्टनिंग विजुअल इफेक्ट्स और कमाल की स्टोरी के साथ आपके दिल में ये मूवी घर कर जाएगी। नंबर फोर पर है the Batman series, the dark knight trilogy. तो दोस्तों, इन मूवीज़ को कौन नहीं जानता और क्या कमाल की स्टोरी, ज़बरदस्त एक्टिंग, गजब का डायरेक्शन इन मूवीज़ में आपको एक्सपीरियंस करने को मिलता है। इस ट्रायोलॉजी में Christian Bale as Batman main crown jewel of the movie series कहूँगा। उन्नीस साल पहले जब ये ट्रायोलॉजी शुरू हुई थी, जो ओपनिंग सीन था Bruce Wayne as a child, जो नाइटमेयर्स थे, वही मूवी को स्टार्ट देते हैं जहाँ से ये सब शुरू हुआ था। इस ट्रायोलॉजी को एक हीरो की कहानी से ज़्यादा और माइथोलॉजी से कम बनाता है और क्रिश्चियन बेल एज बैटमैन ये दिखाता है कि उन्होंने बैटमैन के कैरेक्टर को जिस तरह निभाया कोई और नहीं कर पाएगा। नंबर फाइव पर है मोमेंटो, Christopher nolan की एक और मास्टरपीस क्रिएशन, एक बहुत ही फैसिनेटिंग फिल्म, एक unique non linear time reverse structured film जिसमें आपको दो कन्वर्ज टाइमलाइंस देखने को मिलती हैं, जहां Nolan as a creator story को व्यूअर्स तक पहुंचाने में समय लेते हैं बट वो प्रॉपर सेंस बनाती है, जहां ब्यूटीफुली इंटरवोवन थीम्स में आप देख पाएंगे गिल्ट, परसेप्शन, सेल्फ डिपिक्शन और ग्रीफ, और एक स्टनिंग मूवी एंडिंग जो मूवी के स्टार्ट होते वक्त आपने एक्सपेक्ट नहीं की होगी। नंबर सिक्स पर है the shawshank redemption, एक स्टोन कोल्ड क्लासिक मास्टरपीस, एक ऐसा सिनेमैटिक एल्केमी जो बहुत ही रेयर देखने को मिलता है, जहां दिखाया जाता है कि जब एंडी डुफ्रेन को अपनी वाइफ और उसके बॉयफ्रेंड के मर्डर के इल्ज़ाम में दो लाइफ सेंटेंसेस की सज़ा मिलती है, वो किस तरह एक टफ और चेंज और टॉर्चरस लाइफ को डील करता है और किस तरह उन्नीस साल के समय लेने के बाद एस्केप प्लान करता है। साथ ही साथ फिल्म में आपको होप, रेजिलियंस और triumph of human spirit experience करने को मिलेगी।
तो ये था दोस्तों मेरा रिकमेंडेशन। मूवीज़ देखकर ज़रूर बताना कि आपको ये मूवीज़ का रिकमेंडेशन कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।